नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों H P L T TET का एग्जाम अगर आपने दिया है तो ये वाला वीडियो बिल्कुल आपके लिए ही है, क्योंकि इसमें हम सिर्फ और सिर्फ जो lt tet का आज का पेपर हुआ था उसको डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ा सा हम इसमें लेट हो गए हैं, दिन भर काफ़ी थोड़ा काम में व्यस्त थे तो उस वजह से आपको जल्दी से एक वीडियो जो है नहीं बना पाए। लेकिन इस पूरे की पूरे वीडियो में आपका पूरा जो प्रश्न हम डिस्कस करने जाएंगे और इसमें हम कोई ज़्यादा लंबी चीज़ें या बहुत एक्सप्लेनेशन की कोई वीडियो ये नहीं है, इसमें सिंपली आपको आंसर आपको बता दिए जाएंगे और ये हमारे अपने निजी प्रयास हैं, इसमें ना ही कोई ऑफिशियल आंसर की है ये। लेकिन अगर आपको लगता है कि इसमें हमसे कुछ गलती हो गई है तो आप बेझिझक हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। कोई भी त्रुटि हो, कोई भी कुछ चीज़ हो तो आप बेखौफ होकर कह सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं, देखिए इसमें हमारे पास जो ये क्वेश्चन था ये ए सीरीज का पेपर था। अगर आपके पास भी ए सीरीज थी तो आप इसको ऐसे ही मिलान कर लीजिए। अगर कोई और भी आपकी सीरीज रही हो तो भी आप जो है अपने क्वेश्चन यहाँ से देख सकते हैं कि आपने क्या किया है। पहला प्रश्न है, पश्चिमी हिंदी का विकास किस भाषा से माना जाता है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, शौरसैनी अपभ्रंश। विश्व की ऐसी भाषा का नाम बताइए जो अपना रूप परिवर्तित नहीं करती। तो इसका एग्जैक्टली आंसर मुझे नहीं मालूम दोस्तों, अगर आपको पता है तो आप जो है इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बाकी मेरे अनुसार यहाँ पर मुझे जहां तक लगता है कि बी आंसर इसका हो सकता है। नेक्स्ट आता है, केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना कब हुई? तो ये था एक मार्च उन्नीस सौ साठ। प्रश्न संख्या चार है, देखिए हिंदी भाषा के विकास क्रम का सही अनुक्रम कौन सा है? तो ये पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और हिंदी, ये सही इसका क्रम हो जाएगा। पल्लवन का शाब्दिक अर्थ होता है विस्तार, तो पांचवें का हो जाएगा सी। छठा जो प्रश्न है देखिए, अभिव्यक्ति का पर्यायवाची क्या है? तो ये हो जाएगा आपका प्रकटन, तो विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। कर्ण, कर्ण का जो तद्भव शब्द है देखिए वो है कान। फिर उसके बाद आता है आठवां प्रश्न, तो आठवां था हिंदी के, के लिए, सॉरी जो आपका स्टेटस क्वो के लिए हिंदी पर्याय क्या है? तो ये था आपका यथापूर्व स्थिति, आठ का विकल्प नंबर सी। नौवां प्रश्न है, आचार्य शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने भागों में बांटा है? तो ये था विकल्प नंबर ए चार। खुमान रासो किस कवि की रचना है? तो यह है दलपति विजय की। एंड रामानुजाचार्य ने किस संप्रदाय की स्थापना की? तो इन्होंने श्री संप्रदाय की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण ग्रंथ का प्रतिपाद्य विषय क्या है? तो यह था एक व्याकरणिक ग्रंथ। तेरहवां प्रश्न है, अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। तो विकल्प नंबर सी ही इसका सही आंसर हो जाएगा। मृगावती कुतुबन की रचना है, तो चौदह का बी। पंद्रहवां प्रश्न है देखिए, हिंदी साहित्य का कौन सा काल ललित कलाओं का स्वर्णयुग, कलाकाल मतलब सिंपल से रीति काल। गोरख जगायो जोग, भक्ति बगायो लोग, तुलसीदास। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह, डॉक्टर नगेंद्र, हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रासो शब्द की व्युत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो ये अलग अलग विद्वानों ने मानी है और ये सारे ही शब्द जो है इससे उत्पन्न माना जाता है कि रासो की उत्पत्ति हुई है, लेकिन रास शब्द जो है ये सर्वमान्य मत अनुसार ठीक हो जाएगा, तो विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आधुनिक युग का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य किसे माना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए विकल्प नंबर बी, कामायनी, आधुनिक युग का।
नेक्स्ट आता है, हिंदी का प्रथम समाचार पत्र किसे माना जाता है? तो यह था उदंत मार्तंड, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर इक्कीसवां, पद्मावत की प्रतीक योजना के अनुसार दिए गए प्रस्तुत प्रतीकों में से कौन सा प्रतीक गलत है? तो यहाँ पर जो गलत है देखिए राघव चेतन, ये गुरु का नहीं बल्कि राघव चेतन जो है वो शैतान का प्रतीक था। नेक्स्ट आता है वाक्य रसात्मकम काव्यम, अर्थात रसात्मक काव्य को, वाक्य को काव्य स्वीकार करने वाले विद्वान का नाम, तो ये थे विश्वनाथ, साहित्य दर्पण में इन्होंने ये बात कही थी। जिस छंद के पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं और चौथे चरण में ग्यारह मात्राएं आए, ठीक है, उस छंद को क्या कहते हैं? तो ये था आपका दोहा छंद। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए प्रश्न संख्या चौबीसवां, आधिकारिक और प्रासंगिक, तो ये कथावस्तु के दो भेद होते हैं जो आपका कथान ये कथानक रहता है, तो कथावस्तु कथानक एक ही चीज है, आधिकारिक और प्रासंगिक। कवि कुल कल्पतरु और श्रृंगार मंजरी किस कवि की, रीतिकालीन कवि की रचनाएं हैं? तो ये था आपका चिंतामणि त्रिपाठी की। हिंदी का प्रथम उपन्यास इनमें से कौन सा है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, ये था परीक्षा गुरु। सत्ताईसवां प्रश्न है देखिए, रानी केतकी की कहानी किसके द्वारा लिखी गई रचना है? तो ये थी इंशाअल्लाह खां की रचना और ये इनका उपन्यास है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नारी शिक्षा हेतु किस पत्रिका का संपादन किया? तो ये था बाला बोधिनी। इसके अलावा दुख ही जीवन की कथा रही क्या कहूं आज जो नहीं कहीं किसकी पंक्तियां हैं? तो ये थी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है, युगधारा, प्यासी पथराई आंखें, भस्मांकुर इत्यादि ये जो रचनाएं हैं किसकी हैं? ये थी नागार्जुन की रचनाएं। प्रथम प्रगतिशील लेखक संघ के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ये की थी प्रेमचंद जी ने। प्रभा खेतान की आत्मकथा का नाम था अन्या से अनन्या। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, गीत फरोश किस कवि की रचना है? तो ये थी भवानी प्रसाद मिश्र की। जमीन पक रही है किस प्रकार का काव्य संग्रह है? यह है आपका <laughs> सॉरी किस प्रकार का काव्य है? तो ये संग्रह पूछा गया तो ये काव्य संग्रह था। लोक के राग विराग, हर्ष विषाद, सुख दुख की सहज अकृत्रिम स्वाभाविक व सरस अभिव्यक्ति का नाम क्या है? तो पैंतीसवें का जो नाम हो जाएगा देखिए ये हो जाएगा आपका विकल्प नंबर ए, लोक साहित्य। छत्तीसवां प्रश्न है, यशपाल का जन्म कहाँ हुआ था? तो इस प्रश्न में अलग अलग उत्तर मिलते हैं आपको देखना, हिमाचल के ये रहे हैं यशपाल, लेकिन कई जगह इसका आपको हमीरपुर का भूमपल मिलता है, लेकिन फिरोजपुर छावनी जो है इसका सही आंसर होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ डाउट्स है, क्योंकि ये प्रश्न पिछली बारी भी पूछा गया था एक बार, है ना, उस वक्त जो ये कांगड़ा में रहा करता था, अब ये हमीरपुर आज के समय में रहा, ठीक है, लेकिन अभी आपको इसका आंसर जो करना है वो फिरोजपुर होना चाहिए। रामधारी सिंह दिनकर को उनकी किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो ये था इनका ज्ञानपीठ पुरस्कार उर्वशी के लिए। संस्कृति के चार अध्याय के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तुलसीदास और जायसी ग्रंथावली किस विधा की रचना है? तो यह है आलोचनात्मक विधाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है उनतालीसवां, यहाँ पर मिलान करने के लिए बोला गया था, एक तरफ संप्रदाय दिए हैं, दूसरी तरफ आचार्य हैं। तो अलंकार संप्रदाय भामा ने चलाया, रीति संप्रदाय वामन का था, ध्वनि संप्रदाय जो है ये आनंदवर्धन का, रस संप्रदाय जो है भरत मुनि का था। तो इस तरीके से इसका जो सही आंसर होना चाहिए था विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मिलान करने के लिए आया था, पत्रिकाएं और संपादक को धर्मयुग धर्मवीर भारती की थी, सरस्वती जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी की है। देखिए हंस पत्रिका का संपादन मुंशी प्रेमचंद ने किया था, ब्राह्मण पत्रिका का संपादन जो है प्रताप नारायण मिश्र ने किया था। तो इस आधार पर जो आपका फोर्टी क्वेश्चंस नंबर है देखिए इसका जो विकल्प नंबर बी होना चाहिए था। संशय की एक रात का कथानक किससे संबंधित है? तो ये राम से संबंधित था, तो राम कथा इसका सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी। गोस्वामी तुलसीदास द्वारा विरचित कवितावली किस भाषा की रचना है? तो ये ब्रज भाषा की रचना रहेगी। अरे यायावर रहेगा याद किसका यात्रा वृत्तांत है? अज्ञेय का यात्रा वृत्तांत है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, यहां पर देखिए कृष्ण को रस के रूप में तथा राधा को रति के रूप में किस संप्रदाय में माना गया है? तो यहां पर मुझे जो इसका सही आंसर लगता है विकल्प नंबर ए, लेकिन अगर आपको इसका आंसर बिल्कुल एग्जैक्टली मालूम मालूम है तो आप जो है इसका आंसर बता सकते हैं। विकल्प नंबर ए मेरे हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए। बाकी अगर कुछ और भी है लेकिन मैं इसमें बिल्कुल श्योर नहीं हूँ, लेकिन ये मुझे जहां तक लगता है कि ये हो सकता है जो आपका गौड़ीय संप्रदाय या चैतन्य संप्रदाय रहा। माखनलाल चतुर्वेदी के संपादकत्व में प्रकाशित होने वाली साहित्यिक पत्रिका कौन सी थी? तो ये थी करमवीर। त्रिधारा और मुकुल, ये लास्ट टाइम भी प्रश्न आपको पूछा गया था, तो ये रामधारी सिंह दिनकर की नहीं थी बल्कि यहां पर सुभद्रा कुमारी चौहान हो जाएगा। ठीक है, फोर्टी सिक्स जो है देखिए सुभद्रा कुमारी चौहान। फोर्टी सेवन का आंसर है देखिए कालिदास के जीवन पर आधारित मोहन राकेश का नाटक। तो मोहन राकेश का नाटक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, हमेशा यहां से प्रश्न आता है। आषाढ़ का एक दिन। प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम था मंगलसूत्र। उनचासवां प्रश्न है, हिंदी में घुमक्कड़ शास्त्र के प्रणेता राहुल सांकृत्यायन, सबसे बड़ा घुमक्कड़ भी इन्हें ही कहा जाता है। इसके अलावा प्रश्न संख्या पचास है देखिए, एक भारतीय आत्मा के नाम से प्रसिद्ध कवि थे आपके माखनलाल चतुर्वेदी। निम्नलिखित में से कौन सी कृति महाभारत के पात्रों पर आधारित है? तो यह था अंधा युग। प्रेमचंद के गोदान उपन्यास का रचनाकाल था उन्नीस सौ छत्तीस। अगला प्रश्न है फिफ्टी थर्ड, कुटज निबंध के रचनाकार कौन हैं? तो ये थे हजारी प्रसाद द्विवेदी। पत्नी कहानी के लेखक जैनेन्द्र कुमार थे। जलेबी जिस भाषा का शब्द है वो है आपकी अरबी। विकल्प नंबर डी जो है पचपन का सही आंसर हो जाएगा। यथासंभव में कौन सा समास है? तो यहां पर आपका हो जाएगा अव्ययीभाव समास। प्रश्न संख्या इसके अलावा आपका सत्तावनवा प्रश्न है देखिए, सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है? तो सिक्कों की संख्या थी सिद्धों की सॉरी ये थी चौरासी सिद्धों की। चीफ की दावत भीष्म साहनी की कहानी है, देखना ये बहुत महत्वपूर्ण है। प्रेमचंद के किस उपन्यास में वैश्याओं के सुधार की समस्याओं को उठाया गया है? तो ये थी सेवा सदन इनका उपन्यास। सांप छुछुंदर की सी दशा मुहावरे का अर्थ होता है दुविधा की स्थिति में होना। विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। सिक्सटी फर्स्ट क्वेश्चन है, मोहन राकेश द्वारा लिखित कहानी मलबे का मालिक किस पर आधारित है? तो ये थी भारत पाकिस्तान विभाजन पर आधारित। एंड मृणाल किस उपन्यास की प्रमुख पात्र थी? यह है त्यागपत्र उपन्यास के पात्र। सिक्सटी टू का देखिए विकल्प नंबर ए हो जाएगा। सिक्सटी थ्री क्वेश्चन नंबर है देखिए, मैथिल कोकिल किसे कहा जाता है? तो ये था विद्यापति। तुलसीदास ने रामचरितमानस किस भाषा में लिखा था? तो ये इन्होंने अवधी भाषा में लिखा है।
महादेवी वर्मा को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो ये मिला था यामा पर। सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है देखिए। सिक्सटी सिक्स है, दिव्या उपन्यास के जो उपन्यासकार हैं ये थे यशपाल। निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो यहाँ पर सी या डी में से एक हो सकता है। चलिए इसको मैं एग्जैक्टली अभी नहीं देख पा रहा हूँ कि सही क्या होना चाहिए इसमें, पर आप इसका आंसर जो है बताइए अगर आपको मालूम है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सिक्सटी एट्थ, निम्न में से महाप्राण वर्ण कौन सा है? तो विकल्प नंबर सी ख जो है देखिए ये महाप्राण हो जाएगा। अगला प्रश्न है उनहत्तरवां, निम्न में से कौन सा भक्तिकालीन कवि नहीं है? तो धर्मवीर भारती इसमें नहीं हो जाएंगे। तुम वहन कर सको जनमन में मेरे विचार, वाणी मेरी चाहिए तुम्हें क्या अलंकार। तो ये थी सुमित्रानंदन पंत की पंक्तियां। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, धनु प्लस टंकार की संधि क्या है? ये था धनुष टंकार, विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बहत्तरवां, जिसकी परीक्षा ली जा चुकी है, तो ये था आपका परीक्षित, विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। वेदना, निराशा, पीड़ा इत्यादि का चित्रण किस काव्यधारा की विशेषता है? तो यहाँ पर छायावाद इसका सही आंसर होना चाहिए था मेरे अनुसार, लेकिन एग्जैक्टली इसमें भी थोड़ा सा मुझे सस्पेंस लग रहा है, लेकिन छायावाद मेरे अनुसार इसका सही आंसर हो सकता है। मन पछीते है अवसर बीते दुर्लभ देह पाई हरि पद भजु कर्म वचन अरु हित। पंक्तियां तुलसीदास के किस ग्रंथ की पंक्तियां हैं? तो ये विनय पत्रिका की पंक्तियां हैं। चौहत्तर का विकल्प नंबर बी आंसर सही हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर मुन्ना तब मम्मी के सिर पर देख देख दो चोटी, भाग उठा भय मानकर सिर पर सांपिन लोटी। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर उसको क्या हो जाती है? भ्रांति हो जाती है, भ्रांतिमान, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर होना चाहिए। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है, अंटी माना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, चाल चलना। सतहत्तर है देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो यहाँ पर कृपा, तो यहाँ पर विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अठहत्तरवां, पहली शब्द शक्ति कौन सी है? तो यह है अभिधा शब्द शक्ति, अभिधा लक्षण व्यंजना इस तरीके से आती है। इसके अलावा यहां पर निम्न में से शुद्ध शब्द क्या है? कवयित्री, विकल्प नंबर सी। अतिवृष्टि में मूल शब्द क्या है? तो मूल शब्द यहां पर है वृष्टि। मुद्रा किस प्रकार का शब्द है? तो मुद्रा रहेगा आपका पारिभाषिक शब्द, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होना चाहिए। प्रश्न संख्या बयासी है देखिए, रामचरितमानस कितने कांडों में विभक्त है? तो रामचरितमानस में सात कांड हैं जिसे तुलसीदास ने सोपान नाम दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, साहित्य लहरी किसकी रचना है? तो ये थी सूरदास की। इसके अलावा इसने दो और भी लिखी थी, वो कौन कौन सी थी यह भी आपको पता होनी चाहिए। परिंदे कहानी संग्रह के कहानीकार कौन है? तो ये थी निर्मल वर्मा की कहानी। निम्न में से मानक रूप कौन सा है? तो यहाँ पर धोबिन, विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। छियासवां क्वेश्चन है देखिए, तमाशा भारत के किस राज्य का लोकनाट्य है? तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र, तो 86 का हो जाएगा विकल्प नंबर बी।
कैमास वध किसका एक महत्वपूर्ण समय या सर्ग है? तो ये था आपका पृथ्वीराज रासो का, क्योंकि समय ऊपर लिख दिया तो पृथ्वीराज रासो को ही समय के अंतर्गत विभाजित किया गया था। अमृतलाल नागरकृत मानस का हंस में से हंस में किस प्रसिद्ध कवि का संपूर्ण जीवन नई दृष्टि और संवेदना के साथ प्रस्तुत किया गया है? तो ये मानस से याद रख लेना था, रामचरित मानस के रचयिता जो रहे हैं तुलसीदास। अठासी का डी, ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में। अंक भरना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है गले लगाना, ये लेकिन यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाना चाहिए था बहुत स्नेह से मिलना, विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर होना चाहिए। नदी के किनारे किनारे वन विभाग ने पेड़ लगवाए में कौन सा कारक है? तो इसमें अधिकरण कारक होना चाहिए, विकल्प नंबर डी, सॉरी विकल्प नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट है अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नागरी में कौन सा अलंकार है? इक्यानवे का हो जाएगा विकल्प नंबर ए, इसमें रहेगा आपका रूपक अलंकार। लिटन ब्लॉक गिर रहा है आ, कहानी संग्रह के रचयिता कौन है? ये थे एस आर हरनोट, जिनका संबंध हिमाचल प्रदेश से रहा है। सूरदास किस रस का कोना कोना झांक आए हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा विकल्प नंबर ए वात्सल्य। नेक्स्ट आता है देखिए तालव्य व्यंजन कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर विकल्प नंबर सी जो ठ वर्ण है ये जो है आपका तालव्य नहीं है, बल्कि ये मूर्धा से उच्चारित होता है। विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन है देखिए, उचित विपरीतार्थक शब्द परलोक, इहलोक होना चाहिए था इसका, इहलोक, विकल्प नंबर डी। एक अच्छे दुभाषिए का प्रमुख गुण क्या है? उसको दोनों ही भाषाओं का ज्ञान होना चाहिए, स्रोत भाषा का भी और लक्ष्य भाषा का भी। तो विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है अनुवाद का समानार्थक संस्कृत शब्द कौन सा है? तो ये अनुवाक होगा, विकल्प नंबर ए 97 का। इसके अलावा 98 जो प्रश्न है देखिए, दंत्य व्यंजन कौन सा है? तो दंत्य व्यंजन जो इनमें से था वो था थ, बाकी च का जो है तालु हो जाएगा, ड का आपका वही मूर्धा हो जाएगा, प का ओष्ठ हो जाएगा। सिद्ध वज्रयानी थे, वज्रयान किस धर्म की एक शाखा थी? तो ये बौद्ध धर्म की एक शाखा रही। आलवार भक्तों की संख्या ये है बारह। तो ये था सौवां प्रश्न। 101 नंबर जो प्रश्न है देखिए, कबीर वाणी में दोहों को क्या नाम दिया गया है? तो दोहे थे साखी, यह भी आपको पता होना चाहिए था। रामायणी में आती है चौपाइया, ठीक है, शब्द में थे इनके गेय पद। मिश्र बंधुओं ने रीतिकाल को क्या नाम दिया है? तो मिश्र बंधुओं के अनुसार रीति का नाम था अलंकृत काल, जबकि कलाकाल ये कहा था रामकुमार वर्मा ने, श्रृंगार काल नाम दिया था विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। नेक्स्ट आता है पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किस हिंदी साहित्यकार को दिया गया था? तो ये सुमित्रा नंदन पंत को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, गोपाल लाल गोपाल राम गहमरी ने किस प्रकार के उपन्यास लिखे? तो ये थे जासूसी उपन्यास। तो इसका विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। एक सौ पांचवां प्रश्न है, राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र गूंगा है किसने कहा था? तो ये कहा था महात्मा गांधी जी ने। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी राष्ट्रभाषाएं हैं? तो यह है बाईस। संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तीन सौ तैंतालीस। यहां से प्रश्न जरूर पूछा जाता है, तो यह हमेशा आता ही आता है ये वाला प्रश्न।
नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए प्रश्न संख्या 108, यहाँ पर लिखा है 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने किसे राजभाषा माना? तो यह था हिंदी। लौकिक संस्कृत के आदर्श रूप का गठन पहले पहल किस ग्रंथ में हुआ है? तो यह था पाणिनि की अष्टाध्यायी में। 110वां प्रश्न है, मराठी और नेपाली किस लिपि में लिखे जाने वाली भाषाएं हैं? तो यह है आपका देवनागरी लिपि में। 111वां प्रश्न है, उद्देश्य और विधेय क्या है? तो यह है वाक्य के अंग। विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, समुद्र का पर्यायवाची शब्द है, तो यह था पारावार। विकल्प नंबर सी इसका सही हो जाएगा। रुक्ष का विपरीतार्थक शब्द होता है स्निग्ध। विकल्प नंबर ए 113 का सही हो जाएगा। 114 का है, अकाउंटेंट जनरल का अर्थ क्या है? तो यह था आपका महालेखाकार। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। देवासुर में कौन सा समास है? तो देव और असुर, तो और आ गया द्वंद्व समास इसमें हो जाएगा। विकल्प नंबर डी। छलिया छबीलो छैल छाती छुए चलो चलो गयो, ये पंक्तियां किस कवि के किस ग्रंथ से ली गई हैं? तो ये जो पंक्तियां देखिए ये है पद्माकर के पद्माभरण से। 116 का विकल्प नंबर बी इसमें सही आंसर होना चाहिए। उदंत मार्तंड कहाँ से प्रकाशित होती थी? ये था कलकत्ता। 117 का हो जाएगा विकल्प नंबर डी। और 118वां प्रश्न है यहाँ पर, जो आपका जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? तो जुगुप्सा जो आता है देखिए ये आपका विभत्स रस का स्थायी भाव। 119वां प्रश्न है, पाश्चात्य समीक्षा शास्त्र के पहले बहुमान्य समीक्षक कौन थे? तो ये थे आपके प्लेटो। इनसे ही हम मानते हैं कि जो सही तरीके से क्या हुआ आपका इसका जो पाश्चात्य समीक्षा की शुरुआत हुई थी। विकासवाद के प्रस्थापक का नाम क्या था? तो ये था डार्विन। इन्होंने ही थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए आपका जो दूसरा पार्ट है, जो आपका जीके वाला सेक्शन था, इसमें देखते हैं आईने अकबरी किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। आसान सा प्रश्न था ये भी। पानीपत की द्वितीय लड़ाई किन के बीच हुई थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए हो जाएगा, अकबर और हेमू के बीच। दिल्ली के लोदी सुल्तान थे। 123वें का देखिए इसका विकल्प नंबर ए हो जाएगा, अफगान थे ये। 124वां प्रश्न हम देख लेते हैं, अंकोर वाट का प्रसिद्ध मंदिर किस देश में है? तो इसका विकल्प नंबर डी हो जाएगा, कंबोडिया में। विक्रम संवत का प्रारंभ हुआ, तो देखिए 125वां जो प्रश्न है इसका विकल्प नंबर बी सत्तावन ईस्वी पूर्व। भारत के कितने राज्यों में विधान परिषद है? तो 126 का विकल्प नंबर ए 6 राज्यों में। इसके अलावा अगला जो प्रश्न आता है देखिए आपका एक सौ सत्ताईसवां, महात्मा गांधी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह कहाँ शुरू किया था? तो 127 का विकल्प नंबर डी चंपारण। उत्तराखंड के केदारनाथ वन में निम्न में से किस प्रजाति के लिए संरक्षण परियोजना चलाई जा रही है? तो यहां पर हो जाएगा विकल्प नंबर बी आपका कस्तूरी मृग। एक सौ उनतीसवां प्रश्न है देखिए, दूरसंचार के लिए प्रयुक्त की जाने वाली तरंगें हैं, तो ये हैं सूक्ष्म तरंगें। एक सौ उनतीस का हो जाएगा डी। एक सौ तीसवां प्रश्न आता है यहां पर, भारत के पहले स्वदेशी विमान का नाम क्या है? तो यहां पर विकल्प नंबर बी इसका सही हो जाएगा विक्रांत। वह धातु जिसका लवण प्रकाश के प्रति संवेदनशील होता है, तो वो कौन सी है देखिए, ये हो जाएगा आपका चांदी। मानव शरीर में कितनी अस्थियां होती हैं? तो विकल्प नंबर ए 206। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो 133वां प्रश्न है, गदर आंदोलन के नेता कौन थे? तो ये थे लाला हरदयाल। नूरपुर रियासत की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, जो आपके जेठपाल हैं उन्होंने। नरसिंह टिब्बा चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? एक सौ पैंतीसवें का विकल्प नंबर सी, चंबा। इसके अलावा एक सौ छत्तीसवां प्रश्न है यहाँ पर, सूरजताल झील किस जिले में स्थित है? तो ये थी आपका लाहौल स्पीति में। एक सौ सैंतीसवां प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में ऊहल जल विद्युत स्थित है? तो ऊहल जो आता है आपका, ये आता है आपका विकल्प नंबर डी में देखिए, जो आपका मंडी है। एक सौ अठतीसवां प्रश्न है, किन्नर प्रदेश पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये था आपका राहुल सांकृत्यायन। विकल्प नंबर सी जो है एक सौ अठतीसवें का सही आंसर हो जाना चाहिए। एक सौ उनतालीसवां प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान किस हिमाचल हिमाचली ने विक्टोरिया क्रॉस जीता था? तो ये थे जमादार लाला। ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार बार परीक्षा में पूछा जाता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पर, पार्वती नदी का स्रोत कौन सी झील है? तो एक सौ चालीसवें का विकल्प नंबर सी मानतलाई। एक सौ इकतालीसवां प्रश्न है देखिए, इक्यालीसवां, यहाँ पर क्या लिखा है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में खोखन अभ्यारण्य है? तो इसका विकल्प नंबर ए ठीक हो जाएगा, कुल्लू जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एक सौ बयालीसवां, यहाँ पर लिखा है विश्व में मानवाधिकार दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है देखिए ये होगा आपका दस दिसंबर। एक सौ तैंतालीसवां प्रश्न है, द्रौपदी मुर्मू हाल ही में भारत की राष्ट्रपति बनी है, वो भारत की कितनवीं राष्ट्रपति बनी? तो यहाँ पर एक सौ जो आपका तैंतालीसवां है देखिए इसका विकल्प नंबर सी हो जाएगा, पंद्रहवीं। एक सौ चौवालीसवां प्रश्न है, वायसराय जॉन लॉरेंस ने शिमला को अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनाया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ चौंसठ, एक सौ चौवालीस का बी। इसके अलावा अगला प्रश्न है देखिए, पहाड़ी भाषा पहले किस लिपि में थी? तो ये थी आपकी टांकरी लिपि। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पंचशील समझौता किन देशों के मध्य हुआ था? तो इसका आंसर होगा विकल्प नंबर सी, भारत और चीन। रघुनाथ जी की प्रतिमा अयोध्या से कुल्लू कौन लाए थे? ये थे दामोदर दास। एक सौ सैंतालीस का हो जाएगा आपका सी। और एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न है यहाँ पर, श्रीखंड महादेव और इंद्र किला चोटियां किस जिले में स्थित हैं? तो ये प्रश्न भी पीछे रिपीट हुए हैं, तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विकल्प नंबर बी, कुल्लू। एक सौ उनचासवां प्रश्न है, उन्नीस सौ इकहत्तर में हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के प्रथम जो मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो ये थे न्यायमूर्ति हमीदुल्ला बेग। एक सौ उनचास का हो जाएगा डी। और एक सौ पचासवां प्रश्न है, किस पुराण के अनुसार बाणासुर को, जो ऊपरी शिमला के सराहन क्षेत्र का शासक था, कृष्ण द्वारा मारा गया था? तो इसका आंसर विकल्प नंबर सी होना चाहिए, लेकिन अगर एग्जैक्टली आपको और मालूम है तो आप उसके बारे में बता सकते हैं। तो विकल्प नंबर सी मेरे अनुसार इसका सही आंसर होना चाहिए। तो ये थे पूरे के पूरे 150 प्रश्न। I hope कि आप सब लोगों ने इस प्रश्नोत्तरी को ज़रूर मतलब इस पेपर को अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा और आपका ये एग्ज़ाम मेरे हिसाब से क्लियर हो जाना चाहिए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मुश्किल नहीं था। जीके भी बहुत सामान्य सा जीके था और लिटरेचर में कुछ एक प्रश्न आपको ऐसे लगेंगे जो बहुत ज़्यादा मुश्किल थे, लेकिन बाकी ऑल ओवर देखा जाए तो 90 और 83 मार्क्स के लायक जो है ये प्रश्न बिल्कुल एग्जैक्टली सही पेपर था। तो होप फॉर द बेस्ट सबके लिए एंड आई होप कि आप सब लोगों ने एंजॉय किया होगा इसको। और अगर हमसे कहीं पर कोई गलती हो गई है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक बता सकते हैं और हमें करेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, शुक्रिया, जय हिंद।